Hello guys, this is Prince और आज की इस video में हम बात करने वाले हैं Class 6th की Geography Prathvi aur humara awash। इसका हम एक ओवरव्यू देखने वाले हैं कि हम इस बुक में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहला चैप्टर है सौर मंडल में पृथ्वी, जिसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे ग्रह के बारे में, उपग्रह के बारे में, तारे, चंद्रमा और साथ ही साथ क्षुद्रग्रह क्या होते हैं, उल्कापिंड क्या होते हैं, चंद्रमा की क्या क्वालिफिकेशंस हैं, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, इन सभी को हम जो है इस चैप्टर में कवर करते हैं। दूसरा है Globe अक्षांश एवं देशांतर, जिसमें हम Globe क्या है, अक्षांश रेखाएं क्या होती हैं, देशांतर रेखाएं क्या होती हैं, क्या वास्तव में ये Globe में खींची गई हैं, इसके बारे में जानते हैं। और तीसरा चैप्टर है पृथ्वी की गतियां, जिसके अंतर्गत आपको पता होगा पृथ्वी दो प्रकार की गति करती है, एक घूर्णन एक परिक्रमण। तो हम इन दोनों का जो है, इन दोनों के बारे में पढ़ने वाले हैं, साथ ही साथ इनके इफेक्ट क्या है, यानी कि इनके प्रभाव क्या है, पृथ्वी पर इनका क्या प्रभाव पड़ता है, उसको भी जानने वाले हैं। और चौथा चैप्टर है मानचित्र। मानचित्र में हम पढ़ने वाले हैं कि मानचित्र क्या होते हैं, मानचित्र कितने प्रकार के होते हैं, साथ ही साथ कुछ और डायमेंशंस जो इस मानचित्र चैप्टर को कवर करते हैं। और फिर आते हैं पांचवें चैप्टर पे। पांचवें में हम पढ़ते हैं पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल। जाहिर सी बात है, अगर आपने पढ़ा होगा तो आपको एक आइडिया होगा, अगर नहीं भी पढ़ा होगा तो अब आइडिया हो जाएगा। पृथ्वी के परिमंडल का मतलब क्या होता है? पृथ्वी के परिमंडल का मतलब होता है पृथ्वी के फिजिकल डिपार्टमेंट, यानी भौतिक रूप से उसे कितने भागों में बांटा गया है। तो जाहिर सी बात है, इस वाले चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं स्थल मंडल के बारे में, जलमंडल के बारे में, वायुमंडल के बारे में और जैवमंडल के बारे में। इनके हम बहुत ही शॉर्ट ब्रीफली जो है इसके बारे में हमें इस चैप्टर में पढ़ने को मिलेगा और समझने को मिलेगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट चैप्टर की, जो कि है प्रमुख स्थल रूप, जो कि इसी का पार्ट है, यानी प्रमुख स्थल रूप पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल का ही एक पार्ट है, जिसके अंतर्गत हम स्थल मंडल की बात करते हैं। आपको पता होगा स्थल मंडल में पर्वत होते हैं, पठार होते हैं, मैदान होते हैं। तो हम इस चैप्टर में पृथ्वी के प्रमुख स्थल रूप में पर्वत, पठार और मैदान के बारे में जानने वाले, यानी इन तीनों का निर्माण कैसे होता है और इन तीनों इन तीनों के जो है लाभ क्या है, हानि क्या है, और भी इनके जो भी डायमेंशंस हैं उन सबको हम कवर करने वाले हैं। और बात आती है अब सातवें चैप्टर की, जो कि है हमारा देश, यानी इंडिया की बात कर रहा है। इसमें हम पढ़ेंगे इंडिया का एक इंट्रोडक्शन, यानी एक ब्रीफली इंट्रोडक्शन देखेंगे। और इंट्रोडक्शन दो पार्ट में, या एक है राजनैतिक पार्ट यानी पॉलिटिकल डिविजन्स, यानी इसमें हम पढ़ेंगे देश में कितने राज्य हैं, उनके क्या-क्या नाम हैं और वो कहाँ पर स्थित हैं, साथ ही साथ देश की सीमाएं किन देशों से लगती हैं, कितनी लंबी सीमाएं हैं। तो हम राजनैतिक पार्ट में, और साथ ही साथ भौतिक परिचय में हम पढ़ेंगे वही भौतिक यानी पर्वत, पठार, मैदान, कि भारत में पर्वत कौन कहाँ है, पठार कहाँ है, मैदान कहाँ है और इनके क्या प्रभाव हैं, क्या मायने हैं भारत के संदर्भ में। और सबसे लास्ट चैप्टर आता है भारत, इसमें हम भारत जलवायु वनस्पति एवं प्राणी, इसका मतलब है कि इस चैप्टर में हम पढ़ने, हमें पढ़ना है जलवायु, भारत की जलवायु कैसी है, साथ ही जलवायु क्या होती है और भारत की जलवायु कैसी है, वनस्पति भारत में कितने प्रकार की वनस्पति पाई जाती है। वनस्पति का मतलब पेड़ पौधे, घास फूस, झाड़ियाँ सब आती हैं। तो भारत में कितने प्रकार की वनस्पतियाँ पाई जाती हैं और कुछ विशेष स्थान जो कुछ विशिष्ट जीव के लिए जाने जाते हैं, जैसे कि आप गिर राष्ट्रीय उद्यान को ले सकते हो और बहुत सारे जो है स्थान विशेष हैं जहाँ जो एक विशेष प्रकार के जीवों के पाए जाने के रूप में जाने जाते हैं। अब हम बात करते हैं, अगर आप इन पूरे विषय सूची को, कंटेंट को, इस बुक के पूरे कंटेंट को देखें तो आपको कुछ एक आइडिया लग रहा होगा। अगर नहीं भी लग रहा है तो हम आपको बता दें, आप थोड़ा सोच कर देखिए कि आपको और हमें पता है कि भूगोल दो प्रकार का होता है, एक भौतिक भूगोल और एक मानव भूगोल। ठीक है, भौतिक भूगोल में हम भौतिक तत्वों का अध्ययन करते हैं, साथ ही मानव भूगोल में हम भौतिक और मानव भूगोल के संबंधों का अध्ययन करते हैं। तो इसमें आप देखिए, ज़्यादातर हमें, हमें तो ज़्यादातर चीज़ें इसमें जो दिखाई दे रही हैं वो भौतिक तत्वों के दिखाई दे रहे हैं। जैसे कि हम यहाँ पर सौरमंडल में पृथ्वी की बात, यानी हम ग्रह, उपग्रह, तारे, चंद्रमा, ये सब भौतिक वस्तुएं हैं, यानी कि किसी मनुष्य ने नहीं बनाई, भौतिक तत्वों से मिलकर बनी हुई हैं। साथ ही साथ Globe, चूंकि ये तो पृथ्वी का एक मॉडल है, एक मॉडल है होने के नाते इसे तो मनुष्य ने बनाया, लेकिन उपयोग हम पृथ्वी के रूप में करते हैं। तो ये एक साधन है पृथ्वी के बारे में जानने के, पृथ्वी के स्थान विशेष के बारे में जानने के। ठीक है, तो अगर हम इन दोनों को हटा देते हैं, यानी अगर हम इन दोनों को हटा देते हैं तो बाकी जो हमारे Chapters आते हैं वो हमें भौतिक तत्व के बारे में बताते हैं। यानी मैंने बताया आपको यहाँ पर ग्रह, उपग्रह, तारे, चंद्रमा सब भौतिक तत्व, पृथ्वी की कहते हैं, यहाँ पर भी हमने पृथ्वी की बात की, और पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल, यहाँ पर भी हमने पृथ्वी की बात की, और प्रमुख स्थल रूप, यहाँ पर भी हमने पृथ्वी की बात की। हमारा देश भारत पृथ्वी में ही स्थित है, भाई एशिया महाद्वीप में हमारा देश भारत स्थित है, तो वो अल्टीमेटली है तो पृथ्वी में ही, तो यहाँ पर भी हम पृथ्वी की बात करें, और यहाँ पर भी हमने भारत, भारत यानी भारत की जलवायु, वनस्पति और प्राणी, ये भी हमने भारत भौतिक तत्वों की बात की। तो कुल मिला के यहाँ पर क्या सिनेरियो दिख रहा है, यहाँ पर यह दिख रहा है कि इस पूरे बुक में, Class 6th की ये जो बुक है Prathvi aur humara awash, इस पूरे बुक में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस पूरे बुक में हम पढ़ने वाले हैं भौतिक भूगोल के बारे में, यानी भौतिक भूगोल के तत्वों का हम अध्ययन करने वाले हैं, हम इसका अध्ययन करने वाले हैं, राइट। तो जाहिर सी बात है आज की इस वीडियो में, आज की इस Class 6th की जो Geography उसके Book overview में आ, आपको कुछ चीज़ें समझ में आई होंगी, और नहीं भी समझ में आई तो एक डायमेंशन मिला होगा कि आखिर इस बुक में हमें पढ़ना क्या-क्या है। और आगे नेक्स्ट वीडियो में जो है हम इसके, अ, वन बाय वन चैप्टर के वन बाय वन टॉपिक लाएंगे, जो कि हमें पढ़ना नहीं है, हमें समझना है। यानी कि हम हर एक चैप्टर के हर एक टॉपिक पर जो है एक शॉर्ट्स वीडियो, यानी बहुत बड़ा वीडियो नहीं, अ, 4 से 5 मिनट की वीडियो में समझाने का प्रयास करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही नेक्स्ट टॉपिक के साथ।